Hello everyone, welcome to AIM Campus. तो UKPSC JE का आज हम लोग फोर्थ लेक्चर डिस्कस करने वाले हैं। तो रात के नौ बज चुके हैं और आप ने सभी ने फॉर्म भर दिया होगा और जिन लोगों ने नहीं भरा वो आगे बढ़ने वाले होंगे और आप लोग प्रिपरेशन कर रहे होंगे, आपने जिद कर ली होगी कि हम लोग इस बार UKPSC JE को क्लियर करके ही रहेंगे। और आपको इस जिद को जीत में कन्वर्ट करने के लिए आपको संघर्ष कर रहे होंगे, आप बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन कर रहे होंगे, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे होंगे और इस जिद को जीत में कन्वर्ट करने के लिए, जिद को जीत में कन्वर्ट करने के लिए हमारा साथ आपके साथ हमेशा रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा the temperature coefficient of resistance of conductor, semiconductor and insulator. तो temperature coefficient of resistance semiconductor and insulator क्या रहने वाला है? तो इस क्वेश्चन को हम लोगों ने पिछली बार भी एक बार डिस्कस किया था, लेकिन वहां पर हम लोगों ने बाय मिस्टेक हम लोग वहां पर ये डिस्कस करना भूल गए थे कि विद रिस्पेक्ट टू कंडक्टेंस हम लोगों ने वहां पर किया था। तो इस बार हम लोग विद रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस कर रहे हैं। तो टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ कंडक्टेंस पिछली बार डिस्कस किया था और इस बार हम लोग डिस्कस कर रहे हैं टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। तो टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होता है कंडक्टर का, सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर का? इस और मैं जो पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था तो उसमें मैंने आ, क्या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर आपको मेंशन कर दिया है, वहाँ पर कमेंट बॉक्स में मैंने वहाँ पर मेंशन कर दिया है कि इसमें ये मिस्टेक है। तो आप लोग जिसने भी स्टूडेंट्स ने वो डिस्कस की देखा हो तो उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, अच्छे से उसको करेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो temperature coefficient of resistance of conductor, semiconductor और इंसुलेटर क्या रहने वाला है। Temperature coefficient of resistance semiconductor, temperature coefficient of resistance of conductor, semiconductor and insulator क्या रहता है। तो इसके लिए हम लोग फिर से एक टेबल ड्रॉ कर रहे हैं और इस बार ही हम लोग उस जो हम लोगों ने प्रीवियस डिस्कस किया था उसको भी इसमें मेंशन कर रहे हैं ताकि किसी से किसी से भी कोई स्टूडेंट से किसी कोई इस तरह की मिस्टेक ना हो। तो, तो अगर आपके पास विद रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस हो, यहाँ पर हम लिखते हैं विद रिस्पेक्ट टू, यहाँ पर हम लिखते हैं विद रिस्पेक्ट टू, तो सबसे पहले हमारे पास है रेजिस्टेंस। अगर आपसे टेम्परेचर कोफिशिएंट पूछा है विद रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस, यानी कि temperature coefficient temperature coefficient of resistance पूछा है, तो आप लोग लिखेंगे, यहाँ पर लिखता है सेमी कंडक्टर, यहाँ पर लिखता है सेमीकंडक्टर और यहाँ पर लिखता है इंसुलेटर। इस तरह से आप लिख लीजिए, अच्छे से नोट बना लीजिए अपना। और यहाँ पर हम लिखते हैं कि it is the temperature coefficient of resistance of conductor is negative, of conductor is it is it is positive and it is negative. हम लोग बोलते हैं temperature coefficient of resistance of conductor is positive, temperature coefficient of semiconductor is negative, temperature coefficient of insulator is negative. तो आपके पास अगर आपसे पूछा है टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या है सेमीकंडक्टर का, तो इट इज नेगेटिव। इसका मतलब क्या होता है, अगर आप सेमीकंडक्टर का अगर आप सेमीकंडक्टर के इस मटेरियल के आसपास जो उसका टेम्परेचर है उसको इंक्रीज करेंगे तो उसके अंदर जो रेजिस्टेंस है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। वहीं पर अगर आप कंडक्टर का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज करते हैं तो उसका रेजिस्टेंस इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। इस तरह से हम यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं अगर आपसे पूछा है टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ कंडक्टेंस, अगर आपसे विद रिस्पेक्ट टू कंडक्टेंस पूछा है या कंडक्टिविटी पूछा है, कंडक्टेंस पूछा है, कंडक्टिविटी पूछा है विद रिस्पेक्ट टू कंडक्टेंस, तो आप लिखेंगे नेगेटिव कंडक्टर का, पॉजिटिव सेमीकंडक्टर का, पॉजिटिव इंसुलेटर का। इसका मतलब है जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो कंडक्टर का जो कंडक्टेंस है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है और सेमीकंडक्टर का जो कंडक्टेंस है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है और इंसुलेटर का भी एक हाई टेम्परेचर पर वो भी कंडक्टर की तरह से, अब एक जो इंसुलेटर है वो भी एक हाई, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर एक कंडक्टर की तरह से बिहेव कर सकता है। तो I hope you can understand the concept, आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। और आप जो भी लोग हैं यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखें कि आपसे पूछा क्या, आपसे पूछा है विद रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस या टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस जो मोस्ट पॉपुलर है, तो आप लोग इस तरह से बताएंगे कंडक्टर का पॉजिटिव, सेमीकंडक्टर का नेगेटिव और इंसुलेटर का नेगेटिव। बट अगर आपसे पूछा है conductor temperature coefficient of conductance, तो कंडक्टर का नेगेटिव, सेमीकंडक्टर का पॉजिटिव और इंसुलेटर का पॉजिटिव। इस तरह से आपको ध्यान रखना है, हमेशा आपको ध्यान रखना है, तो ऑलवेज रिमेंबर दिस। तो सेकंड क्वेश्चन आपसे है कि what is the value of current I through the ideal diode in circuit. Circuit में जो आइडियल डायोड है इसके थ्रू करंट क्या होने वाला है। तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि फॉरवर्ड बाइज है कि रिवर्स बाइज है। अगर आप यहाँ पर ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं, अगर आप यहाँ पर ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं, let's say this is this diode is open circuited, let's say this diode is open circuited, यहाँ पर ये डायोड नहीं है, यहाँ पर open circuit, it is open circuit. तो ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं तो आप वो देखते हैं वीपी जो वोल्टेज है आपके पास वो टेन वोल्ट है और V N is equals to minus ten volt, आपके पास वो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है इसलिए माइनस टेन वोल्ट। इसका मतलब P terminal is at higher potential, V P is more than V N, इसका मतलब डायोड इज फॉरवर्ड बाइस। तो when diode is forward bias, जब डायोड फॉरवर्ड बाइस होता है तो it will behave as on switch, एक ऑन स्विच की तरह से वर्क, एक ऑन स्विच की तरह से बिहेव करता है। तो यहाँ पर इसको एज अ शॉर्ट सर्किट हम लोग ट्रीट करेंगे, एज अ शॉर्ट सर्किट। तो सर्किट कुछ इस तरह से होगा, तो सर्किट कुछ इस तरह से होगा। आपके पास यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर भी है, और ये जो हमारे पास है यहाँ पर शॉर्ट सर्किटेड है, और यहाँ पर आपके पास एक वोल्टेज सोर्स है जिसका वोल्टेज टेन वोल्ट, यहाँ पर फिफ्टी ओम है, यहाँ पर फाइव ओम है, और आपसे करंट यहाँ पर पूछा है, ये करंट आपसे यहाँ पर पूछा है। तो आपको पता है जो करंट है वो ऑलवेज इजी इजी पाथ को फॉलो करता है, current follows always easy path. तो इसका मतलब जो करंट है वो यहाँ से होते हुए इस रेजिस्टेंस से जाएगा ही नहीं और इस शॉर्ट सर्किटेड से होते हुए पास हो जाएगा, इस शॉर्ट सर्किटेड से होते हुए पास हो जाएगा, इस रेजिस्टेंस से जाएगा ही नहीं। तो हम लोग बोलेंगे कि the value of I, the value of I is equals to the value of I, क्योंकि आई सिर्फ और सिर्फ इस रेजिस्टेंस को ही कंसिडर कर रहा है, क्योंकि आई इस रेजिस्टेंस को ही पास कर रहा है, इसलिए आई का वैल्यू क्या होगा, ten volt divided by fifty ohm and it is equals to zero point two ampere और equals to two hundred milli ampere. तो इस तरह से आप इसको फाइंड कर सकते थे, इस तरह से आप इसको फाइंड कर सकते थे, इस तरह से आप इसको फाइंड कर सकते थे। तो it is very very easy question, आप इसको अच्छे से नोट कर लीजिए और आपका जो कंसेप्ट है वो भी आप अच्छे से समझ लीजिए और हम लोग आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट इज क्लैम्पर सर्किट। अब ये क्लैम्पर सर्किट क्या होते हैं? तो क्लैम्पर सर्किट वो सर्किट होते हैं जो कि किसी साइनोसॉइडल वेव, किसी भी वेव को एक लेवल से दूसरे, एक लेवल से आपको अप शिफ्ट कर देंगे या डाउन शिफ्ट कर देंगे। जो डीसी लेवल को शिफ्ट करते हैं, जो डीसी लेवल को शिफ्ट करते हैं, जो आपका जो वेव आपने अप्लाई किया उसके जो लेवल्स हैं, हाई पीक लेवल्स और लो, लो लेवल्स को उनको ऊपर या नीचे की तरफ शिफ्ट करते हैं, वो हमारे पास क्लैम्पर सर्किट होते हैं। तो यहाँ पर क्लैम्पर सर्किट और क्लिप, क्लिपर सर्किट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। क्लिपर सर्किट किसी वेव का एक पर्टिकुलर पार्ट को रिमूव कर देते हैं। एक वेव का आपके पास जो भी आपने वेव फॉर्म लिया है, जो भी आपने वेव फॉर्म लिया है, जैसे हम लोग यहाँ पर लेते हैं, जैसे अगर हम यहाँ पर लें, ये हमारे पास साइनोसॉइडल वेव है, तो जो क्लिपर सर्किट होगा वो इसका कोई ना कोई एक पर्टिकुलर पार्ट को कंप्लीटली रिमूव कर देगा, एक पर्टिकुलर पार्ट को कंप्लीटली रिमूव कर देगा। वहीं पर जो क्लैम्पर होगा वो इसके जो इसमें जो आपका जो लेवल है इसको अप शिफ्ट या राइट शिफ्ट कर देगा, डीसी लेवल को शिफ्ट कर देगा ऊपर की तरफ, या तो सिग्नल इस तरह से हो जाएगा आपका, डीसी लेवल को आपको शिफ्ट कर देगा या फिर नीचे की तरफ शिफ्ट कर देगा। तो वहां पर ये जो आपका क्लैम्पर है ये सर्किट के शेप को चेंज नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ जो आपका वेव है, जो आपका जो वेव है इसके शेप को चेंज नहीं करता, ये सिर्फ और सिर्फ इसके जो आपका जो डीसी लेवल है इसको शिफ्ट करता है, अप शिफ्ट या डाउन शिफ्ट। तो वही हम देखने वाला है किस तरह से हम ऑब्जेक्टिव वाइज हम लोग किस तरह से इसको कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के पास ज़्यादा टाइम नहीं होगा वहाँ पर एनालिसिस करने का, तो आप ऑब्जेक्टिवली किस तरह से कर सकते हैं वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो लेट्स सी, तो लेट्स सी, तो यहाँ पर हमारे पास अगर वेव है, यहाँ पर हमारे पास एक वेव है, इनपुटेड वेव, वो कुछ इस तरह से है, वो कुछ इस तरह से है। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर आउटपुट में क्या होगा, तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए क्लैम्पर सर्किट में हमेशा एक कैपेसिटर और एक डायोड के साथ कनेक्टेड रहता है। तो ये यहाँ पर डायोड और कैपेसिटर हमारे पास कनेक्टेड है, तो इसका मतलब एक क्लैम्पर है और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस के पैरेलल में जो लोड की तरह से वर्क कर रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारे पास जो इनपुट है, जो हमारे पास इनपुट है वो एक रेक्टेंगुलर पल्स है। तो रेक्टेंगुलर पल्स का जो क्लैम्पर है ये अप शिफ्ट करेगा कि डाउन शिफ्ट करेगा, हम किस तरह समझ सकते हैं। तो ऑब्जेक्टिव वाइज अगर हम बात करें, ऑब्जेक्टिव वाइज अगर हम बात करें तो जो ये डायोड है अगर ये नीचे की तरफ शिफ्टेड, अगर ये नीचे की तरफ कनेक्टेड है, the direction of diode is inverted, अगर ये डायोड का जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ है तो इसका मतलब वो पॉजिटिव क्लैम्पर है। अगर जो डायोड का जो डायरेक्शन है ये नीचे की तरफ है, इट इज डाउनवर्ड, अगर ये डायोड का डायरेक्शन जो है वो डाउनवर्ड है तो इसका मतलब वो पॉजिटिव क्लैम्पर है। इसका मतलब क्या है, ये पॉजिटिव क्लैम्पर है।
It is positive clamper, it is positive clamper. तो it is positive clamper. What is the meaning of positive clamper? तो ये जो, जो आपके पास पॉजिटिव पार्ट है इसका, ये जो पॉजिटिव लेवल है ये पूरी तरह से शिफ्ट होकर इस, इस लेवल पर आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से वेव होगा हमारा, कुछ इस तरह से होगा। जो आपका आउटपुट वेव होगा वो कुछ इस तरह से होगा। तो ये कुछ इस तरह से होगा और डीसी लेवल जो आपका है यहाँ पर आ जाएगा। तो जो आपका इनपुटेड वेव है वो पॉजिटिवली, पॉजिटिव जो उसका पार्ट होगा वो क्लिप क्लैंप होकर नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, क्लैंप होकर नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो क्लैंपर यही करता है, clamper without changing the shape of wave, wave का शेप को चेंज किए बिना उसके जो आपका डीसी लेवल है उसको अप या डाउन शिफ्ट करता है। इसको हम लोग डीसी लेवल बोलते हैं। यहाँ पर इसका मिडल पार्ट, ये जो डीसी लेवल है ये मिडल में है और यहाँ पर ये शिफ्ट में होकर ये नीचे की तरफ आ गया, तो डाउन शिफ्ट हो गया। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं पॉजिटिव क्लैंपर है। अगर पॉजिटिव पार्ट को क्लैम्प कर दे, पॉजिटिव पार्ट को डाउन शिफ्ट कर दे तो वो पॉजिटिव क्लैंपर होगा, और नेगेटिव पार्ट को अगर क्लैम्प कर दे तो वो नेगेटिव क्लैंपर होगा। तो let's see the negative, let's see the next example. लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। अगर ये इनपुट हमने यहाँ पर अप्लाई किया है, अगर हमने इसका इनपुट यहाँ पर अप्लाई किया है, तो अगर ये इनपुट हमने इसके इनपुट पर अप्लाई कर दिया है, ये रेक्टेंगुलर पल्स हमने इसके इनपुट पर अप्लाई कर दिया, तो हम लोग देख सकते हैं डायोड का जो डायरेक्शन है वो अपवर्ड है, डायोड का डायरेक्शन अपवर्ड है। तो डायोड का डायरेक्शन जब अपवर्ड होगा, जिस केस में डायोड का डायरेक्शन अपवर्ड होगा तो उस केस में हम बोलेंगे इट इज अ, तो उसे इस केस में बोलेंगे it is a negative clipper, it is a negative clipper. अगर डायोड का डायरेक्शन अपवर्ड होगा तो हम बोलेंगे नेगेटिव क्लिपर। इसका मतलब जो नेगेटिव पार्ट है उसको अप शिफ्ट कर देगा। उसका मतलब क्या है, जो नेगेटिव डीसी लेवल है, जो नेगेटिव वाला पार्ट है उसको शिफ्ट करके ये ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देगा, ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देगा, इसका मतलब नेगेटिव क्लिपर। तो हम लोग बोलेंगे it is negative clipper. Okay, it is not clipper, it is clamper, negative clamper. तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पर, तो डीसी के लेवल को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया इसने, तो जो वेव है आपका वो कुछ इस तरह से होगा। तो आप सिर्फ डायग्राम को देखकर बता सकते हैं कि आपका जो आंसर होने वाला वो क्या है। इस टाइप का आपके पास क्वेश्चन मिलेगा।
तो इस तरह से आपका अप शिफ्ट हो जाएगा, जो लेवल है डीसी का वो अप शिफ्ट हो जाएगा। हम बोलते हैं अगर वीएम, यहाँ पर अगर वीएम है, वोल्टेज वी मैक्सिमम है पॉजिटिव के, और यहाँ पर वी मिनिमम है नेगेटिव के, तो यहाँ पर आपके पास जो वैल्यू है ज़ीरो और यहाँ पर टू वी मैक्स माइनस के, और यहाँ पर ज़ीरो। अगर यहाँ पर वी एम है पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव वी एम है, तो यहाँ पर पॉजिटिव टू वी एम। तो इस तरह से आप देख सकते हैं आपके पास जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन क्या है, उसके हिसाब से आप लगा सकते हैं आंसर को। या फिर आपसे नाम पूछा होगा तो नाम में आप देख सकते हैं कि अगर आपका डाउनवर्ड जो जो आपका फिगर है उसमें अगर आपके पास जो डायोड है वो डाउनवर्ड है, उसका डायरेक्शन डाउनवर्ड है तो आप बोलेंगे पॉजिटिव क्लैम्पर, और अगर अपवर्ड है तो आप लोग बोलेंगे negative clamper, it is negative clamper. तो लेट्स सी द नेक्स्ट. तो आपके पास नेक्स्ट एग्जांपल यहाँ पर है। अगर हम यहाँ पर इनपुट अप्लाई करते हैं तो ये इनपुट हमने यहाँ पर अप्लाई कर दिया है, तो आउटपुट में क्या होगा? तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर डीसी वोल्टेज भी, यहाँ पर हमारे डायोड के साथ एक डीसी वोल्टेज भी कनेक्टेड है, हमारे डायोड के साथ एक डीसी वोल्टेज भी कनेक्टेड है। तो डायोड के साथ डीसी वोल्टेज का मतलब it is biased, biased clamper. तो ये हमारा बाइस्ड क्लैम्पर का एग्जांपल है। तो it is this, this all are biased clamper example, this are biased clamper. तो बाइस्ड क्लैम्पर में हम लोग किस तरह से क्या कंसेप्ट रहेगा, तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि हमारा जो क्लॉकवाइज अगर हम जाते हैं, अगर हम क्लॉकवाइज जाते हैं तो जो जो हमारा जो वोल्टेज सोर्स है उसका क्या पोलैरिटी हमें सबसे पहले मिल रहा है। अगर हम क्लॉकवाइज जाते हैं तो हमारा जो वोल्टेज सोर्स है उसका हमारा क्या पोलैरिटी हमें मिल रहा है, हम लोग ये चेक करते हैं। तो हमें यहाँ पर देख सकते हैं हमारे यहाँ पर जो वोल्टेज सोर्स है उसका पॉजिटिव पोलैरिटी हमें सबसे पहले मिल रहा है। तो पॉजिटिव पोलैरिटी को पकड़ते हुए हम लोग यहाँ पर एक डायग्राम बनाते हैं। तो मैं फिर से मैं बोल दे रहा हूँ कि यहाँ पर हम लोग यहाँ पर ऑब्जेक्टिव वाइज बात कर रहे हैं, हम लोग बहुत एनालिटिकल बात नहीं कर रहे हैं। एनालिटिकल बात हम लोग आगे करेंगे अगर हम लोग डिटेल में इस इन सेशंस को, क्लैम्पर और क्लिपर के सेशंस को अगर हम आ, क्या बोलते हैं इसको, आ, अगर हम डिटेल में प्लान करते हैं आगे के चल के, तो हम लोग उसको वहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर सिर्फ ऑब्जेक्टिव वाइज आप क्वेश्चन को देखकर आंसर क्या बता सकते हैं, इस तरह से हम लोग देखते हैं। तो अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो वोल्टेज है ये पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव है इसका मतलब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, क्योंकि हमें पॉजिटिव वोल्टेज मिला तो पॉजिटिव हाफ साइकिल में हम लोग जितना वोल्टेज यहाँ पर गिवन है उतना ही वोल्टेज यहाँ पर रिप्रेजेंट करें। जैसे सपोज यहाँ पर वन वोल्ट गिवन था तो वन वोल्ट यहाँ पर हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब आप डायग्राम किस तरह से बनाएंगे, तो ये डाउनवर्ड जो डायरेक्शन है डायोड का, डाउनवर्ड है, इसका मतलब पॉजिटिव क्लैम्पर होगा, इसका मतलब पॉजिटिव क्लैम्पर होगा। तो पॉजिटिव पार्ट को क्लैम्प करेगा, पॉजिटिव पार्ट को कितना क्लैम्प करेगा, ये जो आपके पास वोल्टेज है उस लेवल तक वो क्लैम्प करेगा, इस लेवल तक आपको आउटपुट मिलेगा।
और फिर वो आपका डाउनवर्ड चले जाएगा। तो इस तरह से आपके पास आउटपुट रहेगा, तो इस तरह से आपके पास आउटपुट रहेगा। तो अगर हम इसकी वोल्टेज की बात करें तो it is two V M minus V, it is two V M minus V. तो इस तरह से आप ऑब्जेक्टिव वाइज बात कर सकते हैं। आप अगर एनालिटिकल बात कर रहे हैं तो एनालिटिकल बात के लिए तो हम लोग काफ़ी इसके डिटेल में जाना पड़ेगा, बट हम लोग अभी ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं। आप क्वेश्चन को देखकर एग्जाम में आंसर किस तरह से बता सकते हैं, और इस टाइप के आपको क्वेश्चन मिलेंगे कि क्वेश्चन को देखकर आपको एग्जाम में आंसर लगाना हो। अगर आपके पास कुछ इस तरह से फिगर गिवन है तो आप क्या करेंगे, जो आपका कंसेप्ट है वही एक सेम ही रहेगा। आपको सबसे पहले देखना है कि आपका जो डायरेक्शन है डायोड का वो नीचे की तरफ है या ऊपर की तरफ है। तो ये क्योंकि नीचे की तरफ है तो it is a positive clamper, it is a positive clamper. तो पॉजिटिव बायस क्लैंपर है, यहाँ पर बायसिंग तो किया हुआ है क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज सोर्स भी है, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पर बायसिंग भी किया हुआ है क्योंकि वोल्टेज सोर्स है यहाँ पर, इसका मतलब हमने बायसिंग भी किया है, डायोड के साथ बायसिंग भी किया है। तो हम लोग क्लॉकवाइज चलते हैं, क्लॉकवाइज देखते हैं तो वोल्टेज सोर्स का नेगेटिव पोलैरिटी हमें पकड़ रहा है। सबसे पहले वोल्टेज सोर्स का नेगेटिव पोलैरिटी हम लोग सबसे पहले पकड़ रहे हैं, तो हम लोग बोलेंगे कि यहाँ पर हमारा जो आउटपुट होगा वो कुछ इस तरह से होगा। तो यहाँ पर हम नेगेटिव हाफ साइकिल में, नेगेटिव हाफ साइकिल में माइनस के वी, जितना भी वोल्टेज आपके पास गिवन है नेगेटिव हाफ साइकिल में हम उसको इंडिकेट कर देते हैं माइनस के वी वोल्ट। अब आप जब डायग्राम बनाएंगे, क्योंकि पॉजिटिव क्लैंपर है, क्योंकि ये पॉजिटिव क्लैंपर है तो पॉजिटिव पार्ट तो रहेगा नहीं इसमें, इसमें सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव पार्ट रहेगा। तो नेगेटिव पार्ट भी आपका कहाँ तक रहेगा वो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। तो आपका नेगेटिव पार्ट भी इस वोल्टेज we तक रहेगा। तो इस टाइप से आप डायग्राम बनाएंगे। और जो आपका वोल्टेज रहेगा, जो आपका वोल्टेज रहेगा वो क्या रहेगा, तो two V M plus V. तो इस तरह से आपको वोल्टेज मिलेगा। तो I hope you can understand the clamper, you can understand the clipper. Objective wise आप किस तरह से क्लिपर को बता सकते हैं, डेफिनेशन किस तरह से बता सकते हैं क्लिपर की, ये सब चीज़ें आपने देख लिया होगा। ऑब्जेक्टिव वाइज क्लैंपर किस तरह से बता देते हैं, या फिर आपके जो छोटे छोटे जो डायोड के सर्किट्स आते हैं उनको आप किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं ट्रांजिस्टर के बारे में, ट्रांजिस्टर क्या है। और आज से हम लोग ट्रांजिस्टर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग जो हमारा जो वे है, अ, स्टडी करने का, हमारा जो वे है आपको प्रिपेयर कराने का, उसको आपको आगे देखेंगे आप बहुत सारे लोग इसके पीछे पड़ जाएंगे और सबको सब आप इसी के पीछे देखते दिखाई देंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव वे है आपको प्रिपरेशन कराने का। तो let's see the next, it is bipolar junction transistor, और हम लोग इसको बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर भी बोलते हैं और it is also called as BJT, it is also called as BJT, bipolar junction transistor. तो बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर में आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, आपको क्या क्या समझना चाहिए, आप क्या क्या समझना चाहिए, आपको फर्स्ट पॉइंट क्या नोट करना चाहिए और किस तरह से आपको स्टडी करना चाहिए। तो फर्स्ट पॉइंट है bipolar junction transistor BJT is the current control current source, it is a BJT is a current control current source. तो फर्स्ट पॉइंट हम लोग लिखेंगे BJT is a current control current source. तो फर्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे कि BJT is a current control current source. तो यहाँ पर आप लोग कहेंगे कि बीजेटी क्या है, करंट कंट्रोल, करंट के द्वारा कंट्रोल किया जाने वाला और करंट सोर्स ही प्रोवाइड करता है, करंट ही प्रोवाइड करता है, यानी करंट सोर्स है। और बोलेंगे BJT is a current control current source. First point आपका ये रहेगा, बीजेटी जो है हमारा वो एक करंट कंट्रोल करंट सोर्स है। सेकंड पॉइंट, क्योंकि यहाँ पर बाइपोलर जंक्शन है, what is the meaning of bipolar, what is the meaning of bipolar, bipolar का मतलब क्या है, current conduction take place, current conduction take place due to both electron and hole. तो यहाँ पर आप लोग के माइंड में एक क्वेश्चन और अराइज हो रहा होगा कि हम लोग अभी तक डायोड सर-, डायोड सर्किट पढ़ा, क्लैम्पर सर्किट पढ़ा और क्लि-, क्लिपर सर्किट पढ़ा, बट हम लोगों ने अभी तक रेक्टिफायर वगैरह के बारे में डिस्कस नहीं किया। तो मैं बोलता हूँ कि हम लोग जब साल में यहाँ पर पाँच पाँच छः छः बार एक साल में हम लोग यहाँ पर प्रिपरेशन कराते हैं स्टूडेंट को, पाँच पाँच छः छः बार हम लोग syllabus कवर कराते हैं, तो हमको पता है कि आपको कहाँ पर क्या चीज़ पढ़ाना सही रहेगा। तो जब आप रेगुलेटर पढ़ेंगे, जब आप रेगुलेटर को देखेंगे तो रेगुलेटर को प्रैक्टिकली हम लोग रेक्टिफायर और जो आपके पास जो रेक्टि-, हाफ वेव रेक्टिफायर और ब्रिज वेव रेक्टिफायर है वहाँ पर देखना ज़्यादा एडवांटेज होता है। अगर हम फिर से उसको दोबारा से वहाँ पे पढ़ना पड़ेगा तो इसके लिए हम लोग देख रहे हैं कि हम लोग आगे की चलकर ही उनको डिस्कस करेंगे, वहीं पर हम लोग उसको डिस्कस करेंगे।
तो BJT is a current control current source and current conduction take place due to both electron and hole. तो करंट जो है इसमें कंडक्शन जो होता है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन और होल के कारण होता है, इसीलिए इसको बाइपोलर कहते हैं। बाइपोलर का मतलब दो पोल्स, यानी दो, बाई का मतलब दो एंड पोल यानी पॉजिटिव नेगेटिव। तो इसका मतलब क्या है, current conduction take place, current जो होगा, कंडक्शन जो होगा वो बोथ इलेक्ट्रॉन एंड होल के कारण होगा। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर जो करंट कंडक्शन है वो किसके कारण होता है, वो बोथ इलेक्ट्रॉन एंड होल के कारण होता है, बोथ इलेक्ट्रॉन एंड होल के कारण होता है। या फिर आपसे पूछा जाता है बाइपोलर बीजेटी किस टाइप का डिवाइस है, तो BJT is a current control current source, BJT एक करंट कंट्रोल करंट सोर्स है। अब हम लोग बोलते हैं अगर इसके जो आपके पास, इसका आपके पास जो डायग्राम है, जो आपके पास इसका सिंबल है, अगर सिंबॉलिकली हम लोग बात करते हैं तो सिंबल कुछ इस तरह से, इस तरह से सिंबल है आपके पास। तो लेट से हम लोग इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर भी इसको एक ड्रॉ कर लेते हैं। तो एक आपके पास इस तरह से होगा और आपके पास एक एरो आपके पास इस तरह से होगा। अगर हम बीजेटी एक थ्री टर्मिनल डिवाइस है, असल में बीजेटी एक थ्री टर्मिनल डिवाइस है, तो बीजेटी में तीन टर्मिनल्स हैं। तो तीन टर्मिनल्स जो हमारे पास है, ये हमारे पास हम इसको कलेक्टर कह रहे हैं, इसको हम लोग बेस कह रहे हैं और इसको हम लोग एमिटर बोल रहे हैं। इस तरह से यहाँ पर भी कलेक्टर बोल रहे हैं, बेस बोल रहे हैं और एमिटर बोल रहे हैं। तो सिंबल को देखकर आप किस तरह से बताएंगे, सिंबल को देखकर आप किस तरह से बताएंगे कि किस टाइप का आपके पास ट्रांजिस्टर है, किस टाइप का आपका ट्रांजिस्टर है, किस टाइप का आपके पास ट्रांजिस्टर है। अगर ट्रांजिस्टर का जो, अगर जो एरो है, एरो इज कमिंग आउटसाइड, जो आपके पास एरो है तो ये एरो जो आपके पास ये रिप्रेजेंट करता है कि किस टाइप का आपके पास डायोड है, वो किस टाइप का आपके पास ट्रांजिस्टर। तो arrow is coming away from the base, अगर एरो बेस से बाहर की तरफ आ रहा है, if arrow is coming away, away from the base, the arrow, the arrow mark is coming away from the base, the arrow mark is coming away from the base, the arrow, the arrow mark coming away from the base.
तो arrow marks is coming away from the base, then it is, then it is the arrow mark is coming away from the base, then it is NP, then it is NPN. If arrow is, arrow mark is coming away from the base, then it is NPN. तो आप इस तरह से इसको नोट कर सकते हैं। If arrow marks is coming away from the base, अगर एरो मार्क हमारा जो है वो away from the base है, बेस के बाहर की तरफ है, then it is N type BJT, bipolar junction transistor, NPN BJT. If arrow mark is, is if MO, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं if arrow mark, हम लोग लिखते हैं if arrow mark is toward the base, base की तरफ है, if arrow mark is toward the base, यहाँ पर लिखते हैं the arrow mark is base की तरफ है, तो हम लोग बोलेंगे P N P, it is P N P. तो इस तरह से इसको आप नोट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बता सकते हैं अगर arrow mark away from the base है, बेस से बाहर की तरफ आ रहा है, if arrow marks is away from the base, base से बाहर की तरफ आ रहा है, it is base and it is emitter, तो arrow mark is away from the base, then it is NPN transistor, and arrow mark is toward the base, base की तरफ जा रहा है तो it is PNP transistor, it is PNP transistor. इस तरह से आप इसको, हाँ, इसको लिख सकते हैं। तो अगर आपके पास जो वोल्टेज है, voltage across VBE it is fixed, voltage across VBE and voltage across VBE it is equals to VB is equals to 0.7। ये वोल्टेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको नोट करना, क्योंकि जब आप उसके रिलेटेड आप न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो वहां पर आपको ये चीज़ पता होना चाहिए, ये चीज़ आपको वहां पर पता होना चाहिए। अगर आप इस वोल्ट इसके अक्रॉस अगर आप वोल्टेज देखते हैं, कलेक्टर टू बेस अगर वोल्टेज देखते हैं, तो it is not fix, it is not fix. अगर करंट की बात करते हैं तो it is I B, it is I C and it is I E, it is I B, it is I C and I E. Okay, uh, it is not such a way.
तो it is in such a way I C I E, I E, I B, I C. तो अगर आप इस जंक्शन पे, इस पॉइंट पर, यहाँ पर इस जंक्शन पे करंट लॉ के वी के सी एल लॉ अप्लाई करते हैं, किरचॉफ फर्स्ट लॉ अप्लाई करते हैं, तो ये करंट आ रहा है, ये करंट आ रहा है और जा रहा है, तो आप लोग बोलते हैं I E is equals to I B plus I C. तो अगर मैं इस पॉइंट को लेता हूँ और यहाँ पर इस तरह से लिखता हूँ तो ये करंट आई सी आ रहा है और ये करंट आई ई भी आ रहा है और ये करंट आई ई बाहर की तरफ जा रहा है। तो आप यहाँ पर के सी एल अप्लाई करते हैं, अगर इस पॉइंट पर अगर के सी एल अप्लाई करते हैं तो बोलते हैं I E is equals to, okay it is I B, तो I E is equals to I B plus I C. इस तरह से अगर आप यहाँ पर भी अप्लाई करते हैं तो this is this this current is incoming and this two current is outgoing, तो इन दोनों का सम इसके इक्वल होगा, इन दोनों का सम इसके इक्वल होगा। I think you are getting the point, I think you are getting the point. सभी लोग क्लियर बोलते, क्लियर बोलते। और आपका स्ट्रेंथ बहुत कम है, आप लोग इस सेशन को लाइक नहीं कर रहे, शेयर नहीं कर रहे, सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो आपका एक गलत बात है। हम लोग इतना अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, इतना ईजी वे में आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, और आप लोग सेशन को लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते। आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर कीजिए, अपने जो आपका AIM CAMPUS का जो आपका ये फैमिली है इसको इंक्रीज करने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर कीजिए। तो इस तरह से आप बोल सकते हैं, आपके पास जो है इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, तो इस तरह से इसके जो आपके कंसेप्ट है इस तरह से आप इसको नोट कर सकते हैं। और इस सेशन को आज इस यहीं पर एंड कर रहे हैं, बहुत लंबा सेशन ज़्यादा हो जाएगा तो आप लोग बोर हो जाएंगे। तो थैंक यू वेरी मच।